सो हेलो एवरीवन, तो आप में से बहुत सारे Delhi police head constable ministerial के स्टूडेंट्स हैं इस चैनल पे, because आप लोगों की शुरू से ही क्लासेस चलती चली आ रही हैं। मुझे पता है आप में से बहुत लोग बोलेंगे कि सर जीके की नहीं चली ना, तो आप चिंता मत करिए। जीके का जैसे कि आपको पता है कि मैंने अभी बैच स्टार्ट किया एप्लीकेशन पे स्पेशल जीके का और एसएससी जीडी का अलग से, तो वो ऐप का जो प्रैक्टिस होगा एक तरह से जो हम लोग वीकली बेसिस पे करेंगे, तो उससे जो ऐप वाले स्टूडेंट्स उनका जो टेस्ट होगा वो आपका संडे टू संडे बेसिस पे यहाँ पे होगा, तो उससे आप पूरा कवर कर सकते हैं। और जितना भी जैसे रिमेनिंग होगा, जाहिर सी बात है कि पूरा आपके एग्ज़ाम जो कि इनिशियल वीक ऑफ अक्टूबर में है, अराउंड सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर में, तो सारी चीज़ें नहीं हो पाएंगी। तकरीबन यह है कि हमारी एट्टी परसेंट चीज़ें हो जाएंगी, तो आप चिंता मत करिए, जो भी रिमेनिंग रहेगा वो सब कुछ हो जाएगा। बट मेन मुद्दे की बात यह है कि जीके जो सेक्शन है वो उतना स्कोरिंग नहीं है। मेन जो स्कोरिंग है उस पर आपको फोकस करना है, जैसे कि मैथमेटिक्स हो गया, रीजनिंग हो गया, इंग्लिश हो गया, यहाँ से आपके नंबर जो है खींचने वाले हैं। जीके ऐसा है कि आप बस एक एवरेज स्कोर लेके चले आते हो, वही आपके लिए काफ़ी बेहतर स्कोर होगा। जो टॉपर्स होंगे उनका भी आप देखना जब मार्क्स आएंगे, या फिर आप हो सकता है आप ही टॉपर हो, तो आप देखिएगा कि बहुत, जैसे कि अगर मैं बात करूँ कि अगर आप ये मान के चलो कि सिक्सटी परसेंट मार्क्स स्कोर करते हो, सिक्सटी परसेंट मार्क्स स्कोर करते हो जीके में, that is a good score, आप ये मान के चलो। तो इसी वजह से फोकस इनपुट वहाँ पे उतना डालें जहाँ पे आउटपुट ज़्यादा मिलना हो। खैर उस पर ही फोकस करेंगे, उसका आप चिंता मत करिए। जितना यहाँ पे मैं संडे टू संडे बेसिस पे कराऊंगा, जैसे कल संडे है और कल सुबह दस बजे बजे आप लोगों की क्लास है, तो जो स्टूडेंट्स हैं सीरियस, तो मैं आपको चैप्टर्स बता देता हूँ। जैसे प्रियम्बल हो गया, मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, और आपका सोर्सेज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और शेड्यूल्स यानी अनुसूचियाँ, ये आपके टॉपिक्स कवर होंगे। खैर ये वीडियो मेन जो है आप लोगों की टेस्ट सीरीज़ के रिगार्डिंग है, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे पढ़ाई करते हैं Delhi Police HCM की, तो अब समय आ गया है कि आप टेस्ट लगाना भी स्टार्ट कर दें। आप में से काफ़ी लोगों ने स्टार्ट भी कर दिया होगा। अब मुझे नहीं पता आप कैसे टेस्ट लगा रहे हो, किस क्वालिटी के मॉक लगा रहे हो, लेकिन यहाँ पे जिस quality of level of mock की यहाँ पे मैं बात करने जा रहा हूँ, एग्जैक्टली आप बोल सकते हो कि एचसीएम का जब आप पेपर देने बैठोगे तो यही लेवल आपको मिलेगा। यहाँ पे मैं क्वांटिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे आप यहाँ पे आप देख पा रहे हो क्वांटिटी नहीं क्वालिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि तीस चालीस ऐसे नंबर ऑफ मॉक टेस्ट मिल जाएंगे कि बस देते रहो। मेन मुद्दे की बात यह है कि आप एक मॉक टेस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है आपके सिलेक्शन में। आप मॉक टेस्ट लगाते हो उसे तो आपको ये चीज़ पता चलती है कि हाँ ये टॉपिक मेरा अनकवर्ड है, या फिर ये टॉपिक में मेरा रिवीजन नहीं है तो मुझे और रिवीजन करने की ज़रूरत है। आपको ये पता चलता है कि आपका टाइम सही है कि नहीं। फिर तीसरी चीज़, आपको उससे काफ़ी नॉलेज भी मिलता है अगर आप उसके सोल्यूशन अच्छे से पढ़ते हो, और अगर उस टेस्ट सीरीज़ में सोल्यूशन अच्छे दिए हों, अच्छे से मेरा मतलब है लंबा नहीं, सब कुछ भरना नहीं, to the point and exact relevant, जैसे कि आपको पीटीएस में मिलता है। बहुत सारे स्टूडेंट जानते होंगे पीटीएस होता क्या है, राइट। जो एयरफोर्स में जो टेस्ट सीरीज़ दो बार से तहलका मचा रही है, जो पिछला जुलाई का एग्ज़ाम हुआ था और जो इस बार जुलाई का भी एग्ज़ाम हुआ जस्ट, कुछ ही दिनों पहले, और जिसका रिजल्ट आया और रिजल्ट ने भी एकदम तहलका मचा दिया है, एकदम पीटीएस ने छा गया एकदम, ठीक है। आपको भी पता है डायरेक्टली क्वेश्चन हिट हुए हैं। तो अब यही हमारा टारगेट है कि जिस तरह एयरफोर्स में डायरेक्टली हिट करवाएं क्वेश्चंस, वही काम अब हम बाकी एग्जाम्स में भी करें। और पहला हमारा टारगेट रहेगा Delhi police HCM head constable ministerial का, जो आपका एग्जाम लगा हुआ है अक्टूबर में, ठीक। तो यहाँ पे इसी टेस्ट सीरीज़ की मैं बात करूँ, पीटीएस जिन लोगों को नहीं पता है, परमार टेस्ट सीरीज़ इसका फुल फॉर्म होता है। और इसकी टेस्ट सीरीज़ की खासियत क्या होती है, यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा मॉक टेस्ट नहीं मिलते हैं, लेकिन जितने मिलते हैं एकदम solid level of content, solid level of question, solid level of solution रहता है। सोल्यूशन के जिसने नोट्स बना लिए इस टेस्ट सीरीज़ की, आप ये समझो कि आधा काम आपका हो गया, ठीक है। Because जो सोल्यूशन में आपको जो चीज़ें मिलेंगी वो एकदम टू the point relevant आपको मिलेंगी, और जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो आप ये मान लो कि बहुत ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद एक एक क्वेश्चन को छांट के रखा जाता है इस टेस्ट सीरीज़ में। और स्पेशली आपको पता है हेड कांस्टेबल Ministerial की अगर मैं बात करूँ तो पिछला एग्जाम सालों पहले हुआ था, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की यहाँ पे कोई बात ही नहीं उठती कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मेन है, क्योंकि पिछली बार जो एग्जाम हुआ था वो एसएससी ने नहीं लिया था, दिल्ली पुलिस ने लिया था। इस बार ये आपका एसएससी लेने वाला है, तो इसीलिए उसी पैटर्न पे जिस हिसाब से टीसीएस आपका क्वेश्चंस पूछता है उस पैटर्न पे बेस होके सारी चीज़ें डिज़ाइन की गई हैं। ये टोटल 15 फुल लेंथ मॉक्स हैं। अभी आपको बताता हूँ कहाँ से देना, कैसे सारी चीज़ें रहने वाली हैं। लेकिन ये आप इंश्योर कर लो कि यहाँ पे आपको क्वांटिटी के लिए अगर आप चाहते हैं तो क्वांटिटी यहाँ पे नहीं है, यानी कि ये मैं आपको नहीं वादा कर रहा हूँ तीस पैंतीस चालीस ऐसे टेस्ट नहीं मिलेंगे, लेकिन हाँ मैं क्वालिटी का डेफिनेटली आपसे वादा कर सकता हूँ और गारंटी कर सकता हूँ, ठीक है। बस आपको जिस तरह से मैं आपको बोलूँगा उस तरह से लगाना है। लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं कैसे एनरोल करना है सारी चीज़ें। तो इसके लिए आप एप्ली और एक चीज़ और कि आज आप लोगों का फुल लेंथ मॉक होगा Delhi Police HCM का। आपको पता है सैटरडे संडे को इस चैनल पे फुल लेंथ मॉक होता है, और वो आज सैटरडे तो आज होगा और कल भी होगा, ठीक है। दो I think एक ही मॉक हुआ है, पिछली बार सैटरडे को नहीं हो पाया था because Sunday से ही स्टार्ट हुआ था पहली बार। तो आज मॉक टू और कल मॉक थ्री। तो ऐसे ही मॉक हम ये आप मान के चलो जो आपका टारगेट है कि यूट्यूब पे कम से कम तीस मॉक ऐसे आपको प्रैक्टिस करवा दें, और यहाँ पे तो आपको एकदम मलाई वाले मॉक टेस्ट मिलेंगे ही पीटीएस में। अभी पीटीएस वाले मॉक एकदम रियल लेवल रियल टाइम पे जो आपको टेस्ट होंगे वो एनरोल कैसे करना वो आपको बता देता हूँ। तो एप्लीकेशन है आपका परमार अकेडमी एप्लीकेशन, ठीक। इसका वेबसाइट का लिंक भी है, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, बट मैं आपको प्रेफर करूँगा आप एप्लीकेशन पे दें, आपको बेटर एक्सपीरियंस यहाँ पे मिलेगा। अब इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, जब आप एप्लीकेशन पे आओगे तो कुछ आपको ऐसा यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कुछ ऐसा आपको इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा टेस्ट सीरीज़ के ये आइकन पे। जो स्टूडेंट S S C G D के कोर्स में एनरोल कर रखे हैं उन्होंने यहाँ से एनरोल किया होगा आपने एस एस सी जी डी का, और जो जी के का अलग से सेपरेट बैच चल रहा है आप लोगों का वो यहाँ पे। बाकी टेस्ट सीरीज़ जो आप लोगों को एनरोल करनी है वो यहाँ पे। जैसे ही आप टेस्ट सीरीज़ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस मिलेंगे। ऐसे पहला होगा S R T for air force phase two, तो ये एस आर टी का टेस्ट था, और ये आप लोगों का टेस्ट सीरीज़ है Delhi police head constable ministerial. तो आपको इस पर क्लिक करना होगा।
और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके पास बाई now का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से आपको इस टेस्ट सीरीज़ पे एनरोल करना है। अब मुझे पता आप सोचोगे कि कंपेयर करने लग जाओ कि सर वहाँ पे तो इतने इतने रुपए में इतना नंबर ऑफ टेस्ट मिल रहा है, तो वही मैंने बताया अगर आप यहाँ पे क्वांटिटी के लिए आ रहे हो तो ये टेस्ट सीरीज़ आपके लिए नहीं ले आपके लिए नहीं है। अगर आप क्वालिटी के लिए आ रहे हो कि हाँ क्वालिटी मॉक्स देने हैं, वो मॉक्स जैसे कि एग्जाम पैटर्न होगा एग्जैक्टली, और वो मॉक जिनके सोल्यूशंस पे आप रिलाई कर सकते हो, जिनके सोल्यूशंस के आप नोट्स बना सकते हो, मैं आपसे बोल रहा हूँ सोल्यूशन के नोट्स बनाना है, तो वो आप फिर आपके लिए टेस्ट सीरीज़ है, ठीक है। बाकी जैसा है मैंने बता दिया। बाय now पे आप क्लिक करेंगे तो आप टेस्ट सीरीज़ पे एनरोल हो जाएंगे, और जब एनरोल होंगे तो आपके सामने कैसे टेस्ट सीरीज़ खुलेगी वो ध्यान से सुन लीजिएगा, नहीं बाद में आप क्वेश्चन करेंगे कमेंट सेक्शन में। बाकी अगर उसके बाद भी होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। जब आप यहाँ पे टेस्ट सीरीज़ में एनरोल कर लोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा आएगा। और एक चीज़, ये टेस्ट वन सभी के लिए फ्री रहेगा, ठीक। और ये टेस्ट कल खुलेगा, कल लाइव होगा सुबह दस बजे, यानी कल यानी कि संडे अट्ठाईस सितंबर को सुबह दस बजे फ्री है सभी के लिए टेस्ट, तो देना ना भूलिएगा आप, ठीक है। अपने सभी भाई बंधुओं को लेके आइएगा और इस टेस्ट को अटैम्प्ट कीजिएगा, आपको खुद ही क्वालिटी पता चल जाएगी क्वेश्चंस की, ठीक है। और कंप्यूटर के भी एकदम वही पैटर्न रखा गया जिस पैटर्न पे क्वेश्चन आएंगे। क्यों? क्योंकि हमने सिलेबस से स्टिक किया है, ऐसे नहीं कि बस कंप्यूटर तो मतलब कंप्यूटर कुछ भी रख दो, किसी से भी बोल दो कि भाई कंप्यूटर बना दो और कोई भी कंप्यूटर क्वेश्चन डाल दिए, नहीं। कंप्यूटर के एकदम जहाँ से M S Word, M S Excel, इन सब से जहाँ से क्वेश्चन आने वहाँ से रखवाए गए हैं आपके, ठीक है। तो टेस्ट वन, टेस्ट टू, अब अब आपको कैसे मॉक्स मिलेंगे वो ध्यान से सुनना, एक साथ आपको सारे मॉक्स नहीं मिल जाएंगे, कैसे अटैम्प्ट करना सारी चीज़ें सुन लो ध्यान से पहले। तो टेस्ट वन जैसे कि कुल खुल जाएगा, ठीक है। टेस्ट टू फिर आपको यहाँ पे लिखा हुआ ये अट्ठाईस को या फिर I think ये आपको ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को खुलेगा, ठीक है। हर टेस्ट आप ये मान के चलो ऑल्टरनेट कुछ बैक टू बैक एक दो दिन में खुल जाएंगे, यानी कि आपके तकरीबन 20 सितंबर तक जो हमारा टारगेट है, 20-22 सितंबर तक सारे मॉक टेस्ट आपके करवा दिए जाएंगे। अब एक साथ क्यों नहीं दिए जाएंगे? तो इसका एक रीज़न है, ताकि हम नहीं चाहते जो हम क्वालिटी मॉक्स दे रहे हैं पंद्रह के पंद्रह मॉक्स, जो हर एक मॉक अपने आप में क्वालिटी है, हर एक मॉक जो आपको कुछ ना कुछ सिखा के जाएगा, आप उसको ऐसे ही वेस्ट कर दें। आप में से काफ़ी लोग जानते भी होंगे कि मैं सारे टेस्ट एक साथ नहीं देता हूँ, इसी कारणवश, क्योंकि जैसे आपने दिया मॉक टेस्ट तो अगर आपके नंबर ख़राब है, क्योंकि शुरू में यही होता है अक्सर कि आपके नंबर उतने अच्छे नहीं बनते, तो आपको ये लगता है कि जल्दी से हम अगला मॉक टेस्ट देते हैं और अपने नंबर बढ़ा लेते हैं ताकि वो हमें कॉन्फिडेंस आ जाए, हमें थोड़ा सा ये फील आने लगे कि हाँ हमारा सिलेक्शन हो जाए। लेकिन आपको ये पता है कि आपके सिर्फ दूसरे टेस्ट लगा लेने से नंबर नहीं बढ़ जाएंगे जब तक आप वैल्यू एडिशन नहीं करेंगे उन टेस्ट वन और टेस्ट टू के बीच का जो टाइम होता है, तो आपको वैल्यू एडिशन का जो टाइम दिया जाएगा इसीलिए, क्योंकि एग्ज़ाम तो आपको अक्टूबर अक्टूबर में है ना, सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर में चालू होगा, और आपका ये मान के चलो कि सितंबर लास्ट तक तो सारे टेस्ट ख़त्म ही करवा दिए जाएंगे, एक एक करके आपके खोले जाएंगे। बाकी सारा शेड्यूल आपको मिलता रहेगा। इन टेस्ट पे जब आप जाओगे तो आपको सब में टाइमर लगा हुआ मिलेगा, नहीं मिला हुआ तो आप ये मान लो कि हर टेस्ट ऑलमोस्ट ऑल्टरनेट अब कुछ दो दिन बाद ऐसे करके खुलेगा, बट बीस बाईस सितंबर तक आपके सारे टेस्ट करवाने करवा दिए जाएंगे। और यहाँ पर आप देख लेना, जैसे कि आप टेस्ट अटैम्प्ट करोगे ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास री अटैम्प्ट का ऑप्शन है, बाईलिंगुअल है सारी पूरी टेस्ट सीरीज़, और यहाँ पे आपके पास री अटैम्प्ट का है, ठीक है। जैसे आपने कुछ छोड़ा तो यहाँ से आप रिज्यूम भी कर सकते हो उस टेस्ट को, और यहाँ पे जैसे ही अगर टेस्ट खुलेगा अटैम्प्ट का यहाँ पे ऑप्शन आने लगेगा, ठीक है। अब अगर किसी का कोई डाउट है इस टेस्ट सीरीज़ के रिगार्डिंग तो कमेंट में रख सकता है। बाकी इस टेस्ट टेस्ट को अटैम्प्ट करना मत भूलिएगा, कल सुबह दस बजे खुलेगा। और बाकी आपके यूट्यूब पे तो फ्री मॉक्स हो ही रहे हैं, जो आपके टीचर्स आपके करवा रहे हैं। पुष्पेंद्र सर इंग्लिश का सेक्शन देख रहे हैं, मैथ्स का दीपक सर देख रहे हैं, रीजनिंग का गौरव सर, बाकी ये सारे सेक्शंस आप करते रहो, कंप्यूटर का आपका अमन सर, ठीक है। बस मैं आपसे यही कहूँगा, ध्यान इस चीज़ का रखिएगा कि हर टेस्ट को एकदम एग्जाम लाइक कंडीशन में दीजिएगा। और अब ये मत सोचिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि जब हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा अभी थोड़ा बाकी है तब कर लेंगे। नहीं, कोर्स आपका हंड्रेड परसेंट कभी कंप्लीट नहीं होगा। अगर अभी से मॉक नहीं लगाएंगे तो फिर बहुत देर हो जाएगी, क्योंकि यही टाइम होता है, ये पीक टाइम होता है कि आप मॉक लगाओ। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हाँ सिर्फ यहीं से मॉक लगाओ, अगर आपको लगता है कि और कहीं से भी बेटर है तो वहाँ से भी आप लगा सकते हो, वहाँ से अपने प्रिपरेशन को जज कर सकते हो। लेकिन इन मॉक को ऐसे देना, मुझे बाकी मॉक्स का मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन मैं ये मॉक्स का ज़रूर बोल सकता हूँ कि हाँ ये क्वालिटी लेवल मॉक्स है, तो इनको एकदम सीरियस होकर देना, एकदम एग्जाम लाइक कंडीशन में होकर देना, एकदम पंखा वंखा सब बंद करके, ठीक। और जब इसको अटेम्प्ट कर लेना तब इसके बाद आपका रियल काम चालू होता है, उसका एनालिसिस करना, सब पूरा सोल्यूशन पूरा डिटेल मिलेगा, सब कुछ एनालिसिस मिलेगा, रैंक कहाँ, परसेंटाइल कितना, सारी चीज़ें। तो सबको एनालाइज करना है कि आपका कहाँ पे स्कोर कम रहा, किस सेक्शन में कितना स्कोर कम रहा, और क्वेश्चन गलत हुए तो क्यों गलत हुए। जो एनालिसिस आप करते हो ना एग्जाम के बाद, वही तो मेन वैल्यू एडिशन है, वही तो आपका अगले वाले टेस्ट में मार्क्स को इंक्रीज़ करके देगा। तो बस इस चीज़ का ध्यान रखना कि टेस्ट अटेम्प्ट करने के बाद मेन खेल चालू होता है, उसका एनालिसिस में अलग से नोटबुक में बना लेना टेस्ट सीरीज़ की, ताकि वहाँ पे ऊपर वैल्यू एडिशन पॉइंट्स लिख सको कि हाँ यहाँ पे टाइम ज़्यादा लिया मैंने, इस क्वेश्चन को मैंने रिवाइज़ नहीं किया, इस टॉपिक को, इसको मुझे रिवाइज़ करना है। ये होती है बेस्ट स्ट्रैटेजी। हाँ इसमें एफर्ट मारना पड़ता है, यहाँ पे आपको दर्द होता है कि हाँ यार वो टेस्ट अटैम्प्ट करने के बाद जब नंबर कम आते हैं तो मोराल डाउन हो जाता है, नंबर बहुत ज़्यादा आ जाते हैं तो खुशी हो जाती है एकदम से, और फिर ऐसा लगता है कि बस हम हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो ना ओवर कॉन्फिडेंट होना है ना अंडर कॉन्फिडेंट होना है, एकदम न्यूट्रलाइज होकर न्यूट्रल वे में अपनी प्रिपरेशन को करना है। अगर आप ये प्रोसेस फॉलो करते हो तो अल्टीमेटली सिलेक्शन तो आपका होगा ही, सक्सेस तो आपको मिलेगी अगर आप प्रोसेस को फॉलो करते हो, प्रोसेस के साथ ऑनेस्ट रहते हो, गद्दारी नहीं करते हो, तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन होगा Delhi Police HCM में। बाकी क्लासेस तो आपकी चल ही रही हैं। जीके का मैंने आपको बता दिया, संडे बाई संडे जो आपके टेन एम पे क्लास चलेगी, कल आपके टॉपिक्स कौन से होंगे वो भी मैंने आपको बता दिया, उनको प्रिपेयर कर कल कल आइएगा, पूरा आपका रिवीजन मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। बाकी कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कीजिए। बाकी सेशन अगर ये क्लास अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।